गोवा, आज जब भी कोई गोवा की बात करता है, तो मन में एक मनुरम छवी बस जाती है। अपने इतिहास में गोवा या गोमन तक कई वैभवशाली समराजियों की राजधानी रहा है। गोवा एक समरिध प्रांथ हुआ करता था, विभिन व्यवसाय और व्यापार यहां फूलते फलते थे। 1510 में पुर्त गालियों ने गोवा में कदम रखा और एक एक करके कुछ हिससे अपने आधीम कर लिये। इससे गोवा की शांती और संस्कृति पर गहरा प्रभाव बढ़ा। मंदिर तोड़े गए, धरम पर आकर्मन हुआ तो प्रजा ने अपनी आवाज उठाई और कुंकोलिम गाउं के लोगों ने 1583 में पुर्त गालियों के खिलाफ पहला वित्रोह किया। जब प्रजा पर पुर्त गालियों के अत्याजारों की कोई सीमा नहीं रही, विदेशी ताकतों को टकर देने मराठा समराज्य के कीरती स्तंब छत्रपती शिवाजी महराज स्वयम आ पहुंचे। चत्रपती शिवाजी महराज और चत्रपती संभाजी महराज की वीर्ता और युद कौशल ने पुर्त गालियों के फैलते समराजे को कोई में ना सिर्फ सीमित रखा और सांत ऐस्तरफोग और मुर्गाउं जैसे कई विशेश किले और गड़ भी अपने आधीन कर लिए। पिंटो क्रांती, राने विद्रोह और भी कई पर्यास होते रहे जिन्होंने सदा ही पुर्त गालियों को अशांत ही रखा। करना दंडनी अपराद था। ऐसे हालात में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने 18 जून 1946 को मढगाउआ खाड़े लोहिया मेदान में हजारों की संख्या में आए लोगों को संभोधित करने ही लगे थे कि पुलिस ने उन्हें गिरफतार कर लिया। लेकिन यही उनकी सबसे बड़ी भूल बनी। इस गिरफतारी ने सुलक्ती चिंगारी को ऐसी हवा दी जिसने पूरे गोआ में आजादी की ललक जला डाली। जहां कई लोगों ने अहिंसा और सत्य ग्रह का रास्ता चुना, वही आजाद गुमंतक दल के प्रभाकर सिनारी, विश्वनाथ लवंदे, प्रभाकर वैद्य, कुष्टोबादे साई, बाडा राया मापारी जैसे युवाओं ने क्रांती कारी मार्ग चुना, पुर्तगा लिबरेशन आर्मी और आजाद गुमंतक दल जैसी संस्थाएं, गोली बारूत से क्रांती कर रहे थे, तो दूसरी तरफ हजारों लोगों ने गोआ की आजादी के लिए सत्य ग्रह का रास्ता चुना, और 15 अगस्त 1955 को लोग गोआ में उमडने लगे, अंदोलन रोकने के ल क्रांती कारियों ने एक जुट होकर पत्रा देवी में सत्य ग्रह धरना करने का नियोजन बनाया, इस सत्य ग्रह में भारत के कई कोनों से लोग आय थे, इसी सत्य ग्रह पर पंजाब के एक युवा करनेल सिंग बेनिपाल शहीद हो गए, इस स्वतंतरता यग्य में कई कवों ने अपना योगदान दिया, इसमें मोहन रानडे, जगननात राव जोशी और भी सहसरों नाम हैं, महिलाव ने भी भरपूर योगदान दिया, इनमें शारदाताई सावाईकर, बदसला कीर्तनी, प्रमिलाबाई जांबाविलिकर, सुधाताई जोशी और सहुद्रा देवी प्रमुक नाम हैं, एक और करांती चलती रही, दूसरी और भारतिय सरकार अंतराश्य स्तर पर गोआ के लिए आवाज उठाती रही, पुर्तगाली सामराज्य की करूरता अंतराश्य एकबार में भी छपती रही, इससे पुर्तगालियों पर भारी दबाव पड़ा, चारों ओर से हो रही उठल पुथल से पुर्तगाली बोखला उठे, इसी बोखलाहट में नवंबर 1961 में पुर्तगालियों ने एक एक करके दो जहाजों को भारत सेना का समझ कर उन पर आकरमन कर दिया, यहीं पुर्तगालियों की आखरी भूल साबित हुई, अंततहा ततकाल रक्षा मंत्री शिरी वीके कृष्ण मैनन के आदेश पर ऑपरेशन विजे नियोजित किया गया, 17 दिसंबर को गोवा पर भारतिय सेना ने कूच किया, जल सेना ने गोवा को घेर रखा था, हवाई सेना काल की तरहां गोवा के आकाश में मनरा रही थी, अपने आपको बच जाने के लिए पुर्तगालियों ने गोवा के सारे सितू जला डाले, परंतु भारतिय सेना ने गोवा पर वर्चस स्थापित कर, पुर्तगालियों से घुटने टिकवा दिये, आखिरकार गोवा आजाद था और इस प्रकार 19 दिसंबर 1961 को गोवा भारत का अटूट अंग बना, धन्य है भारत और गोवा के स्वतंतरता सेनानी, धन्य है भारत के सैने, आज इनके ही शौर्य का फल है जो गोवा के स्वत्चंद बातावरण में लोग अपने जीवन का आनंद ले सकते हैं, जै हिंद, जै गोवा